दोस्तों, आप भी अपने घर में बिजली का काम करा रहे हैं और आपका वायरिंग का काम होने वाला है तो ये वीडियो आप ध्यान से पूरा ज़रूर देखना, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि वायर जो होती है वो कितने कितने साइज़ की आती है, कितने साइज़ की वायर हमें कहाँ इस्तेमाल करनी है। जैसे कि अगर हमारा फ्रिज का पॉइंट है, एसी का पॉइंट है, गीज़र का पॉइंट है, ट्यूब लाइट का है, पंखे का है, तो उसके लिए हमें कितने स्क्वायर MM का वायर डालनी है। साथ में आपको बताऊंगा कि किस ब्रांड का वायर आपके लिए सबसे अच्छा है, उसका रेट क्या पड़ेगा, और साथ में चार से पांच इंपॉर्टेंट बातें बताऊंगा जो कि House Wiring के टाइम में आपको ज़रूर ध्यान रखना है। इससे आप बहुत बड़ी समस्या से बच सकते हैं, आपके घर में किसी तरीके का शॉर्ट सर्किट का चांस नहीं बनेगा, और आप और अगर आप मेरी बातों का ध्यान रखेंगे तो आपके पैसे की भी बचत होगी। तो दोस्तों, यहाँ इस वीडियो में मैं आपको MCB के बारे में बताऊँगा कि कितने साइज़ के MCB आपको कहाँ पर यूज करनी है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अब सबसे पहली बात आ जाती है कि हमें किस जगह पे कितने स्क्वायर MM कितने साइज़ की वायर की ज़रूरत है। अगर हम उतने साइज़ की वायर वहाँ नहीं देते हैं तो हमारा वहाँ पे शॉर्ट सर्किट होने का चांस बन जाता है, वहाँ आग लगने का चांस बन जाता है। तो इसलिए हमें जहाँ जिस चीज़ की जितनी पावर की ज़रूरत है वायर की, उतना वायर, हाँ, उतने साइज़ का हमें वायर वहाँ पे देनी होगी। तो वायरिंग कराने से पहले आपको ये पाँच से छः इंपॉर्टेंट बातें हैं वो ध्यान रखनी है। सबसे पहली बात कि जो आपको इलेक्ट्रीशियन रखना है, यानी जिसको आप काम दे रहे हैं, उसके बारे में पहले पता करें, वो एक्सपीरियंस होना चाहिए, वह इससे पहले आठ दस घरों में काम किए होना चाहिए। साथ में उसका जो काम का क्वालिटी है वो देखना चाहिए। वहाँ जहाँ काम किया है वहाँ पता करें वहाँ पे कि कैसा वायरिंग का काम है, आज तक कोई दिक्कत हुआ है कि नहीं, और उसमें उसका रेट भी देखे। ज़्यादा सस्ता रेट के चक्कर में ऐसे नए नए इलेक्ट्रीशियन को ना पकड़े, इससे आपके घर में बहुत बड़ी दिक्कत आ सकती है। तो एक तो ये चीज़ हो गया। दूसरा ये चीज़ हो गया कि कभी भी इलेक्ट्रिक के काम में आपको ब्रांडेड वायर हो गया, ब्रांडेड MCB हो गया, मतलब ब्रांडेड क्वालिटी का सामान यूज करना है। जैसे है आप सीलिंग में कंड्यूट पाइप जो डालते हैं वो हैवी ड्यूटी का आपको डालना है ताकि वो कंक्रीटिंग के टाइम में टूटे नहीं, उसमें वायर जाएगी तो वो पिघले उगले नहीं अगर शॉर्ट सर्किट होती है कहीं से तो। तो ये सब चीज़ें होती है, ये चीज़ें आपको ज़रूर ध्यान रखनी है। मार्केट में तो बहुत तरीके के ब्रांडेड वायर आप आजकल पर अवेलेबल है, जैसे कि हेवेल्स का हो गया, एंकर का हो गया, पॉलीकैब का हो गया, सिस्का का हो गया, फिनोलेक्स का हो गया, गोल्ड मेडल का हो गया। अब इसमें से कौन सा बेहतर है ये अपने इलेक्ट्रीशियन से पूछे। आपका आपके पास कोई सिविल इंजीनियर हो जो पहले काम कराया हो, बिल्डर हो जो पहले काम कराए हो ठीक ठाक, उनसे पता करें। दो चार घरों में जो जहाँ पे ज़्यादा पावर का सप्लाई है, जहाँ ज़्यादा लोड है, वहाँ पता करें। तब उसके बाद आप डिसाइड करें कि आपको कौन सा वायर लेना है। वायर लेने में आपको जो कॉपर का क्वालिटी है वो बहुत अच्छे से देखना है। साथ में जो वायर की थिकनेस है, किस किस साइज़ की आपको थिकनेस इलेक्ट्रीशियन लिख रहा है, उतने उतने साइज़ का आपको वायर लेना है। और दोस्तों एक और इम्पोर्टेंट बात बता दूं कि जब ज़्यादा क्वांटिटी में आप वायर लेने जाएंगे तो वहाँ पे आपको क्या करना है कि छोटा-छोटा जो नब्बे मीटर का जो बंडल होता है वो नहीं लेना है, वो आपको बहुत कॉस्टली पड़ता है। आप कोशिश करें तीन सौ मीटर का जो बंडल है या उससे बड़ा जो बंडल है वो लिया जाए, उसमें आपका करीबन पाँच सौ से हज़ार रुपये का बचत हो जाता है, वो सस्ता पड़ता है। इस तरीके से आप लेंगे तो आपका वहाँ पे कॉस्ट जो है वो कम हो सकता है। बिजली का काम करने में सबसे बड़ा एक और मिस्टेक ये होता है कि जब हम सीलिंग का अपना पाइप वगैरह डाल लेते हैं तो उसके बाद क्या होता है कि जब हम दीवार पे अपना पाइप लाते हैं, कंड्यूट पाइप जो डालते हैं, तो उसमें जो झीरी काटा जाता है तो देखा जाता है क्या कि जो जितना भी हमारा बीम और कॉलम उस रास्ते में आता है सबको काट दिया जाता है। लेकिन ऐसा आपको नहीं करना चाहिए, जित कोशिश करना चाहिए कि जितना कॉलम और बीम बच सके स्ट्रक्चर को बचाया जाए, स्ट्रक्चर को नुकसान ना किया जाए। इसके वजह से हमारा बिल्डिंग कमज़ोर हो जाता है, उसमें क्रैक आने का डर रहता है। आ, अब देखिए होता क्या है कि जहाँ पे ज़्यादा आपका कंड्यूटिंग आ रहा है, जहाँ पे ज़्यादा पाइप आ रहा है, तो आजकल देखा जाता है क्या कि सभी अंदर की जितनी दीवारें होती हैं लोग चार इंच का बना रहे हैं। अब वहाँ पे आप ज़्यादा पाइप डाल रहे हैं, ज़्यादा पाइप उतार रहे हैं, तो क्या होगा कि अब जैसे यहाँ पे देखिए कि पूरी चार इंच की दीवार को काट दिया गया है, दीवार आर पार दिख रहा है यहाँ पे बोर्ड लगाने के लिए, तो अब उस दीवार में क्या जान रह जाएगा, कितनी मजबूती रह जाएगी। तो इसलिए आपको करना क्या है कि जहाँ पे ज़्यादा पाइप आ रहा है या जहाँ पे ज़्यादा कंड्यूटिंग हो रहा है वहाँ पे नौ इंच की दीवार बनाई जाए। और इस तरीके के काम करने से पहले कि छत में किधर से किधर आपको किस बीम से पाइप उतारना है ताकि उस बीच में कॉलम ना आए, बीम ना आए, फिर किस साइड से आपको कौन सी लाइन उतारी जाए ताकि हमारा उसमें ज़्यादा दीवार में कटिंग ना हो, ज़्यादा हमारा पाइप ना घूमे। ज़्यादा पाइप घूमेगा तो साथ में आपका वायरिंग भी ज़्यादा घूमेगी, तो इससे कॉस्ट आपका बढ़ जाएगा। तो इसका पहले से एक प्रॉपर प्लानिंग होनी चाहिए, प्लान के हिसाब से आप काम करेंगे तो आपका वहाँ पे बहुत पैसे की बचत होगी। और जब भी आप वायरिंग कराने जाएँ तो उस टाइम में और भी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, जैसे कि इन्वर्टर का वायर आपको उसी टाइम डाल लेनी है, इंटरकॉम की जो वायर होती है उसी टाइम डाल लें, अगर वाईफाई का भी वायर डालनी है तो उसी टाइम आपको डाल लेनी है। बाद में अगर आप ये सब करते हैं तो फिर आपको अलग से वहाँ पाइपलाइन डालनी होगी या ऊपर से आपको केसिंग पाइप जो होती है वो करनी होगी, कैप केसिंग जो होती है, जैसे कि हम दीवार पे अपना ये पाइप डालते हैं तो उससे हमारा घर का सुंदरता ख़राब हो जाता है। तो आप कोशिश करें कि उसी के साथ सब कुछ डाल के चला जाए ताकि बाद में तोड़ फोड़ ना करना पड़े। एक और इम्पोर्टेंट चीज़ जो अक्सर हम भूल जाते हैं जो कि जब हम अपना घर खड़ा कर लेते हैं लेकिन लास्ट में याद आता है कि अरे हमने तो अर्थिंग किया नहीं है, तो फिर बाद में हम अर्थिंग करने जाते हैं तो फिर वहाँ पे क्या होता है कि थोड़ा सा हमारे फाउंडेशन को तो अगर हम फर्श कर दिए हैं तो फर्श को तोड़ना पड़ता है, गड्ढा करना पड़ता है, पाइपलाइन बीच में आ रही है तो वो टूटती है, तो इसमें नुकसान होता है, वो काम बढ़ जाता है, कॉस्ट बढ़ जाता है। तो आप क्या करें कि घर का निर्माण करने से पहले एक अर्थिंग का जगह देख लें, और जब आपका फाउंडेशन खुदाई हो, फुटिंग खुदाई हो, तो उसी टाइम आप अर्थिंग डाल दें, अर्थिंग का जुगाड़ कर लें और अर्थिंग उसी टाइम करके तब चले तो आपका जो वायरिंग होगा काफ़ी सही होगा, उसमें आपका जो कॉस्ट है कॉस्ट की बचत होगी और आगे चल के कोई दिक्कत नहीं होगी। अब दोस्तों चलिए चलते हैं अपने असली मुद्दे पे कि कितने साइज़ की वायर हमें कहाँ लगानी चाहिए। अगर फ्रिज है, एसी है, ट्यूब लाइट है, पंखे है, तो कौन से जगह पे कितने साइज़ की वायर दिया जाए ताकि वहाँ पे हमारा लोड जो है लोड वो आराम से चल सके, उसमें कोई शॉर्ट सर्किट ना हो, किसी तरीके का आग लगने का चांस ना हो। देखिए वैसे तो मैं यहाँ पे मैं बता दूँ कि ये जो काम है ये अगर अच्छा एक इलेक्ट्रीशियन है, एक्सपीरियंस है, तो वो आपको सही जानकारी देगा, सटीक जानकारी देगा, और एक या फिर इलेक्ट्रिकल इंजीनियर है तो वो और अच्छे से जानकारी देगा। लेकिन मैं यहाँ एक सिविल इंजीनियर होने के नाते एक सिविल इंजीनियर को भी पता होना चाहिए, तो ये बेसिक नॉलेज होना चाहिए कि किस साइज़ की वायर कहाँ डाली जाए, कितना लोड होगा और क्या-क्या लोड के हिसाब से हमें कैसी वायर यूज करनी है। तो इस हिसाब से मैं बता रहा हूँ, आपको ये जानकारी ज़रूर होनी चाहिए। अब जैसा कि आप जानते हैं कि जो मार्केट में वायर आती है zero point five square M M की आती है, zero point seven five square M M की आती है, एक स्क्वायर में एम एम की आती है, one point five square M M की आती है, two point five square M M की आती है, फोर स्क्वायर एम एम की, सिक्स स्क्वायर के एम एम की, टेन स्क्वायर एम एम की। तो ये सब जो वायर आती है आप देखिएगा यहाँ पे।
तो जनरली जो 0.5 स्क्वायर mm की वायर होती है वो हम यूज नहीं करते हैं।
Zero point seven five square M M की जो वायर है न्यूट्रल फेज के लिए यूज किया जाता है। फिर वन स्क्वायर एम एम का जो वायर होता है वो क्या है कि लगभग वो आपका चार से छः एम्पियर का लोड लेता है, उठा लेता है। लगभग आपका छः से आठ सौ अगर वाट का वहाँ पे लोड है तो वो क्या है कि एक स्क्वायर एम एम वायर से हम चला सकते हैं। जैसे कि आप देखे होंगे कि सौ स्क्वायर सौ वाट का जो बल्ब होता है पीला वाला, जो आप बहुत जगह घर में देखें, तो वो आप आठ बल्ब इस एक स्क्वायर एम एम के वायर से जला सकते हैं। अगर उससे ज़्यादा फिर आप जलाते हैं, दस ग्यारह कर देते हैं, तो फिर वो क्या है कि लोड बढ़ जाएगा, तो वहाँ पे आपको वायर का लोड बढ़ाना पड़ेगा, डेढ़ एम एम यानी one point five square M M का वायर है वो यूज करना पड़ेगा। अब इस वायर में जैसे कि इतना लोड का आप अगर कोई ट्यूब लाइट वगैरह जलाते हैं, बल्ब जलाते हैं, तो ये चीज़ ध्यान रखना होगा कि इसमें लूपिंग ना हो। लूपिंग क्या होता है कि जैसे कि हम वायर ले जा रहे हैं, फिर उसी वायर में से अलग-अलग क्या के अलग-अलग सर्किट बना दिए, अलग-अलग ज्वाइंट कर दिए अलग-अलग चीज़ों के लिए, तो वो क्या है कि उसका लोड बढ़ जाता है। फिर उसी ज्वाइंट से क्या होता है कि अगर लोड ज़्यादा बढ़ेगा तो फिर शॉर्ट सर्किट होने का डर रहता है। कई बार क्या होता है कि उस ज्वाइंट पे हम टेपिंग वगैरह करते हैं तो टेपिंग बाद में हट जाता है, गर्म होकर पिघल जाता है, तो वहाँ से आग लगने की समस्या होती है। तो जितना कम लूपिंग होगा उतना आपका जो लाइफ है वायर का वो चलेगा और आपका वहाँ शॉर्ट शॉर्ट सर्किट होने का चांस नहीं रहेगा। वहीं 1.5 यानी डेढ़ स्क्वायर एम एम का जो वायर होता है वो आपका लगभग छः एम्पियर से नौ एम्पियर तक का लोड लेता है। यानी कि अगर वाट में समझ ले तो 1500 वाट तक का लोड हम उस पर डाल सकते हैं। अब जैसे ये जो है डेढ़ स्क्वायर एम एम, ये आपका जो बेड के साथ जो लैंप लाइटें होती हैं, सीलिंग फ़ैन हो गई आपका, जो ट्यूब लाइटें हो गई।
तो ये सब पॉइंट में हम यूज कर सकते हैं। अगर वहीं 1500 वाट से ज़्यादा अगर लोड है तो फिर आपको ढाई यानी 2.5 स्क्वायर एम एम का जो वायर होता है वो यूज करना पड़ेगा, जो कि 12 एम्पियर तक का लोड लेता है। जैसे कि जो पावर पॉइंट आप घर में देते हैं तो सभी पावर पॉइंट के लिए याद रखना होगा आपको कि अलग-अलग वायरिंग दिया जाए, यानी कि उसमें लूपिंग ना किया जाए, यानी कि एक ही वायर से अलग-अलग सर्किट ना बनाया जाए। आपको सेपरेट सेपरेट वायरिंग देनी पड़ेगी अगर आप पावर पॉइंट वहाँ पर दे रहे हैं तो। जो ढाई स्क्वायर एम एम का वायर होता है यानी 2.5 स्क्वायर एम एम का, उससे आप क्या है कि आप अपना गीजर उसमें चला सकते हैं, आप जो वाटर पंप होता है घर में वो चला सकते हैं, फ्रिज चला सकते हैं, एग्जॉस्ट फैन चला सकते हैं। वहीं जो चार एम्पियर का जो वहीं जो चार स्क्वायर एम एम का जो वायर होता है वो आपका लगभग आपका 2000 से 4000 वाट तक का लोड ले लेता है। और इसमें आप जो है वाटर पंप हो गया, आपका जो एसी हो गया डेढ़ से दो टन का, वो आप चला सकते हैं। पंद्रह एम्पियर का जो सॉकेट होता है, आर ओ का होता है, वो आप चला सकते हैं आराम से, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन आपको ख्याल ये रखना होगा कि मैं बार-बार बोल रहा हूँ कि उसमें ज्वाइंट ना दिया जाए, लूपिंग ना दिया जाए, सबका सेपरेट सेपरेट वायरिंग किया जाए, तो वो आपका जो है काफ़ी लंबा चलने वाला है, कहीं पे भी उसमें शॉर्ट सर्किट का चांस नहीं रहेगा। बाकी का जो छः स्क्वायर एम एम का जो वायर होता है और ten M M square M M का वायर होता है, वो क्या होता है कि जो छः स्क्वायर एम एम का वायर होता है वो हमारे मीटर से मेन बोर्ड तक आता है, यानी कि जो एम सी बी बोर्ड है वहाँ तक दिया जाता है। और जो टेन स्क्वायर एम एम का वायर होता है वो जो हमारा ट्रांसफार्मर जो पोल होता है वहाँ से मीटर तक के लिए यूज किया जाता है।
तो दोस्तों आप अपने घर में किस ब्रांड का वायर यूज कर रहे हैं ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों एक और चीज़ है, यहाँ पे समझ लेते हैं कि जो MCB होता है, MCB हमें कहाँ कैसा MCB use करना है। तो देखिए सबसे पहले आपको बता दूँ कि MCB भी काफ़ी इम्पोर्टेंट इसका रोल होता है House Wiring में। कहीं अगर आपके घर में लोड बढ़ जाता है तो MCB तुरंत वहाँ पे डाउन हो जाता है, यानी वो सर्किट को ब्रेक कर देता है, जिससे हमारे घर में आग लगने या शॉर्ट सर्किट का चांस नहीं होता है।
तो अब बात कर लेते हैं कि कितने एम्पियर का MCB कहाँ पे यूज करना है। तो अगर मान लीजिए कि आपका एक स्क्वायर एम एम का वायर है तो उसमें आपका छः एम्पियर का MCB यूज होगा। डेढ़ एम एम का, डेढ़ M, one point five M M का वायर है तो उसमें टेन एम्पियर का यानी दस एम्पियर का MCB use होगा। 2.5 mm का वायर है यानी ढाई एम एम का, तो उसमें आपका बीस एम्पियर का MCB use होगा। चार एम एम का वायर है तो उसमें बत्तीस एम्पियर का, छः एम एम का वायर है तो उसमें चालीस एम्पियर का, तो ऐसे ही यूज होगा। वहीं अगर फ्लोर वाइज डिब्बी दी गई है तो उसमें तिरसठ एम्पियर का MCB use होगा। तो दोस्तों आपको ध्यान ये रखना है वायरिंग में कि आपको लूपिंग जितना कम हो उतना कम देना है, नहीं के बराबर देना है, तब जाके आपका जो वायरिंग होगा काफ़ी सही होगा। और दोस्तों ऐसा ही अगर आप मान लीजिए कि आप किसी को विथ मटेरियल आप अपने घर का वायरिंग का काम दे देते हैं विथ मटेरियल पे, तो वो क्या करता है कि मान लीजिए आपका रिक्वायरमेंट है जैसे कि आपके फ्रिज पे ढाई एम एम का या चार एम, चार स्क्वायर एम एम का वायर लगना चाहिए या आपके एसी पे लगना चाहिए। लोड वहाँ ज़्यादा मांग रहा है, लेकिन वो क्या करेगा, अपना मटेरियल बचाने के लिए वहाँ पे ढाई का या डेढ़ का वायर लगा देगा। तो क्या होगा कि जब वहाँ पे अभी तो उस टाइम जब वायरिंग होगी तो आपको नहीं पता चलेगा, लेकिन जैसे जैसे लोड बढ़ेगा तो क्या होगा कि वहाँ पे शॉर्ट सर्किट का चांस बढ़ जाएगा, वहाँ पे जो वायर है आपका फेल होने का चांस बढ़ जाएगा। तो इसी तरीके से जो गलती होती है तो इस तरीके से आपको ध्यान देना है, आपको ये जानकारी होनी चाहिए कि कहाँ पे हमें किस चीज़ की ज़रूरत। तो दोस्तों इन बातों का आप ध्यान रखेंगे तो आपका घर तो सेफ रहेगा ही, साथ ही आपका खर्चा भी बचेगा। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, वीडियो समझ में आ गया आ गया होगा। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो से रिलेटेड कोई सवाल है तो कमेंट कीजिए। चैनल पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए।